bathroom में रखी ये छह चीजें घर में लाती हैं कंगाली, आज ही हटाएं। वास्तुशास्त्र के अनुसार घर में रखी हर एक चीज का असर व्यक्ति के जीवन पर जरूर पड़ता है। वास्तु के मुताबिक हर घर में रखी चीज में सकारात्मक और नकारात्मक ऊर्जा देती है। घर के bathroom के लिए वास्तु के कुछ खास नियम बनाए गए हैं। वास्तु के अनुसार bathroom में रखी कुछ चीजें घर में कंगाली लाती हैं। आइए जानते हैं इनके बारे में। टूटी चप्पल, bathroom में टूटी चप्पल बिल्कुल भी नहीं रखनी चाहिए। वास्तुशास्त्र के अनुसार टूटी चप्पल घर में नकारात्मक ऊर्जा लेकर आती है। टूटा शीशा, वास्तुशास्त्र के अनुसार bathroom में भूलकर भी टूटा हुआ शीशा नहीं लगाना चाहिए। टूटा शीशा घर में वास्तु दोष लाता है और इससे पैसों की तंगी का सामना करना पड़ता है। खाली बाल्टी, वास्तु के अनुसार bathroom में कभी रखी खाली बाल्टी घर में दुर्भाग्य का कारण बनती है, इसलिए bathroom में हमेशा भरी बाल्टी रखनी चाहिए। नल से टपकता हुआ पानी, वास्तु के अनुसार नल से टपकता हुआ पानी घर में नकारात्मक ऊर्जा लाता है। अगर bathroom के नल में दिक्कत है तो उसे तुरंत ही सही करा लें। गीले कपड़े, bathroom में अगर भीगे कपड़े हों तो उन्हें धुलकर तुरंत घर से बाहर सूखने में डाल दें। bathroom में कभी भी गीले कपड़े नहीं छोड़ने चाहिए क्योंकि इनसे सूर्य दोष लगता है। पौधे, वास्तु के अनुसार bathroom में पौधे नहीं रखने चाहिए। bathroom में रखे पौधे जल्दी खराब होते हैं और इनसे घर में वास्तुदोष बढ़ता है।